भोपाल की बेटी ने इतिहास रच दिया जब अगले साल टोक्यो में उलम्पिक खेल होंगे तो सबकी नजर भोपाल की इस बेटी चिंकी यादव पर होगी क्योंकि चिंकी यादव ने टोक्यो उलम्पिक के लिए अपना टिकट पक्का कर लिया है भारतिय निशानेबास चिंकी यादव ने 24 एशियन चैंपिंशिप में 25 मेडर पिस्टल के फाइनल में रज़त पदक जीत लिया इसी जीत के साथ उन्हें उलम्पिक का टिकट भी हासिल हो गया है 21 साल की चिंकी उलम्पिक कोटा हसिल करने वाली 11 भारतिय निशानेबास है फाइनल में चिंकी को 296 अंक मिले टुनामेंट में उन्होंने कुल 588 अंक हसिल किये और दूसरे स्थान पर रही इस परधा का स्वन्ड पदक थाईलेंड की खिलाडी ने जीता है चिंकी यादव की इस उपलब्धी पर पूर्व सियम शिवराज सेंग चौहान ने खुशी जताई है और टूइट कर बधाई दी है वह बीजेबी के कद्दावर नेता खेलाश बीजेवरगी ने भी टूइट कर चिंकी यादव को शुब कामनाई दी है Bureau Report, MPTAC